आज के दिन का ऐतिहासिक महत्व। आज के दिन 1919 में गांधी जी ने जलियांवाला बाग हत्याकांड में मरने वालों को श्रद्धांजलि देने के लिए उपवास की घोषणा की थी। अठारह तिरपन में भारतीय रेलवे का शुभारंभ हुआ था। भारत की पहली ट्रेन मुंबई से विक्टोरिया टर्मिनल स्टेशन और थाने के बीच चलती थी। 2008 में लंदन में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की प्रतिमा का अनावरण हुआ था। 2001 में भारत और बांग्लादेश ने अपनी निर्विवाद सीमा पर पाँच दिवसीय संघर्ष शुरू किया जो गतिरोध में समाप्त हुआ। आइए अब नजर डालते हैं आज के कुछ CURRENT AFFAIRS पे। न्यूजीलैंड सरकार ने एक नया कानून पेश किया जिसके तहत देश में संचालित बैंकों और बीमा कंपनियों और निवेश प्रारंभकों को अपने व्यवसाय पर जलवायु परिवर्तन के प्रभाव की रिपोर्ट देनी आवश्यक है। न्यूजीलैंड ऐसा कानून लाने वाला पहला देश है। नए कानून के अनुसार एक बिलियन से अधिक की कुल संपत्ति वाले बैंक और कुल संपत्ति वन बिलियन से अधिक बीमाकर्ताओं को जानकारी देनी होगी। देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के दो लाख आठ सौ बीस केस आए, जिनमें से एक सौ दो लोगों की मौत हो गई। विश्व बैंक समूह की इकाई इंटरनेशनल फाइनेंस कॉरपोरेशन जैसी फ्लावर्स के साथ साझेदारी कर रही है। ये घरेलू रेटदारों को अपनी संपत्ति को बेचने और नए रेट देने के लिए तरल पूंजी प्राप्त करने में मदद करेगा। अमेरिकी स्थित ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर पार्टनर्स का भारतीय हरित ऊर्जा मंडल वेक्टर ग्रीन ने भारतीय पूंजी बाजार में एक ग्रीन बांड के माध्यम से बारह सैंतीस करोड़ रुपए जुटाने की योजना बनाई है। आयुष मंत्रालय की सार्वजनिक क्षेत्र की विनिर्माण इकाई Indian medicine pharmaceutical corporation limited ने 2021 में 4.36 करोड़ का कारोबार दर्ज किया और विराम या कंपनी के इतिहास में सर्वोच्च है। इसने लगभग 12 करोड़ के सार्वजनिक उच्च लाभ की सूचना दी है। वर्तमान में आईएमपीसीएल विभिन्न रोगों के लिए 656 उत्कृष्ट आयुर्वेद दवाओं का निर्माण करता है। यूरोपियन संघ को समग्र से पहले ही 50 मिलियन फाइजर कोरोना वायरस को की खुराक मिलने की उम्मीद है, क्योंकि संयुक्त राज्य अमेरिका ने जॉनसन एंड जॉनसन टीके के उपयोग से टीकाकरण करना रोक दिया है। आरबीएल बैंक और मास्टरकार्ड ने मोबाइल आधारित उपभोक्ता अनुकूल भुगतान समाधान पर बाय बैंक ऐप लॉन्च करने के लिए अपनी साझेदारी की घोषणा की है। यह भारत में अपनी तरह की पहली भुगतान कार्यक्षमता है। आरबीएल बैंक खाता ग्राहक अपने मोबाइल बैंकिंग एप्लीकेशन के माध्यम से इन स्टोर और ऑनलाइन दोनों माध्यमों से दुनिया भर में संपर्क रहित लेन देन का आनंद ले सकते हैं। ईंधन, खाद्य और विनिर्मित वस्तुओं की कीमत में वृद्धि के कारण देश में मुद्रास्फीति की दर 7% से अधिक हो गई है। उद्योग मंत्रालय और वाणिज्य आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग द्वारा जारी अंतिम आंकड़ों के अनुसार मार्च 2021 के लिए डब्ल्यूपीआई मुद्रा से 50 वर्षीय दर 7.39% थी। हालाँकि महीने दर महीने मुद्रास्फीति 1.57% रही। इक्वलाइजेशन लेवी को गूगल टैक्स भी कहा जाता है, जो ई कॉमर्स ऑपरेटर और सेवा पराजाओं पर लगाया जाता है।
भारत में इक्वलाइजेशन लेवी का संग्रह वित्त वर्ष 2020 के लिए 2057 करोड़ रुपए रहा और ये पिछले वर्ष की तुलना में दोगुना हो गया है। पाकिस्तानी क्रिकेटर बाबर आजम ने आईसीसी पुरुष की ओडीआई बल्लेबाजी रैंकिंग में शीर्ष स्थान हासिल किया है। उन्होंने पाकिस्तान दक्षिण अफ्रीका श्रृंखला में 13 अंक प्राप्त करने के बाद भारतीय कप्तान बल्लेबाज विराट कोहली की जगह ली है। यूरोपीय आयोग ने वर्ष 2016 तक 150 मिलियन यूरो की उधारी लेने का प्रस्ताव किया है। इस रेट राशि का उपयोग अर्थव्यवस्था को ग्रीन और अधिक डिजिटल बनाने के लिए किया जाएगा। इसके लिए पैस को नीलामी और सिंडिकेशन के माध्यम से प्राथमिक सौदा नेटवर्क के माध्यम से जुटाया जाएगा। दक्षिण अमेरिकी देश चिली में एक सैलाब का प्रसार देखा गया, जिसके कारण 6200 टन से अधिक सालमन मछलियों की मौत हुई है। इस सैलाब के कारण पानी की उपलब्धता में कमी आई, जिसके कारण सरवन का दम घुटने लगा। श्रीलंका सरकार ने आईएस सहित 11 कट्टरपंथी इस्लामी संगठनों पर प्रतिबंध लगा दिया है। प्रसिद्ध इतिहासकार एवं पद्मश्री से सम्मानित इतिहासकार योगेश प्रवीण का निधन हो गया। आदित्य बिरला कंपनी लिमिटेड और सन लाइफ इंडिया मिलकर अपने asset management joint venture Aditya Birla Sun Life Limited में 13.5% हिस्सेदारी बेचेंगे। ऑस्ट्रेलिया की महिला क्रिकेट टीम ने न्यूजीलैंड को 6 विकेट से हराकर 3 मैचों की वनडे सीरीज में जीत हासिल कर ली। ऑस्ट्रेलियाई टीम ने इस मैच में जीत दर्ज करते ही वर्ल्ड क्रिकेट में ऐतिहासिक कारनामा करते हुए लगातार 2 वनडे जीतने का वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। यह ऐसा रिकॉर्ड है जो कि किसी भी देश की पुरुष टीम भी नहीं बना पाई है। अक्षय कुमार को गोल्डन ग्लोब और नर्स फाउंडेशन से सम्मानित करने की घोषणा की गई है। पिछले काफी समय से दुनिया भर के सेलिब्रिटीज पर्यावरण संरक्षण के क्षेत्र में काम कर रहे हैं। इन सेलिब्रिटी में से कुछ बॉलीवुड के सितारे भी शामिल हैं और लोगों के बीच पर्यावरण संरक्षण के लिए जागरूकता फैला रहे हैं। इन सितारों में दर्ज मिर्जा, अजय देवगन, अमिताभ बच्चन और अभिषेक बच्चन जैसे सितारों का नाम शामिल है। अब इस लिस्ट में अक्षय कुमार का नाम भी जुड़ गया है। आईपीएल 2021 के तीसरे मैच में कोलकाता नाइट राइडर्स ने सनराइजर्स हैदराबाद को 10 रन से मात दी है। यह केकेआर जी सॉरी आईपीएल जीत रही। केकेआर आईपीएल में 100 मैच जीतने वाली दूसरी टीम बनी और उससे पहले Mumbai Indians, Chennai Super Kings इस लीग में सबसे ज्यादा मैच जीत चुके हैं। हाल ही में बीसीसीआई यानी रीजनल ऑफिस इंडिया ने भारत में कोविड 19 वैक्सीन की रिस्ट्रिक्टेड इमरजेंसी प्रयोग के लिए मंजूरी दे दी है। भारत में रिस्ट्रिक्टेड इमरजेंसी प्रयोग के लिए कुल 3 कोविड 19 वैक्सीन को मंजूरी मिल गई है या 3 वैक्सीन को विकसित कोवैक्सीन एवं स्पुतनिक। दिल्ली राज्य की सरकार ने जहां झुग्गी वहीं मकान योजना को शुरू किया। जहां झुग्गी वहीं मकान योजना के तहत झुग्गी बस्तियों में रह रहे बेघर परिवारों के लिए फ्लैट बनवाए जाएंगे, जिससे इन परिवारों को अच्छी जिंदगी मिल सके और इस योजना के तहत असमानता को कम किया जा सकेगा।
जापानी ब्रोकरेज कंपनी डोगरा ने बढ़ते कोरोना वायरस मामलों और उच्च मुद्रास्फीति के बीच वित्तीय वर्ष बीस इक्कीस बाईस में भारत की जीडीपी अनुमान को तेरह पाँच परसेंट के पिछले अनुपात से बारह छह परसेंट तक संशोधित किया है। भारत का पहला वर्टिकल फॉरेस्ट टावर बेंगलुरु में बनाया जा रहा है। इसका निर्माण माना प्रोजेक्ट्स प्राइवेट लिमिटेड द्वारा किया जा रहा है। इस फॉरेस्ट का नाम है माना फॉरेस्ट और ये ट्री बोस्को वर्टिकल्स प्रेरित है। भारतीय काउंसिल फॉर कल्चरल रिलेशंस अपने अपने 71वें स्थापना दिवस के दौरान लिटिल गुरु संस्कृत ऐप को लॉन्च किया है। संस्कृत लर्निंग पर लिटिल गुरु एक इंटरेक्टिव प्लेटफॉर्म पर आधारित है, जिसके जरिए संस्कृत भाषा को आसान, मनोरंजक और बेहद मजेदार अंदाज में सीखी जा सकती है। पंजाब सरकार ने कोरोना टीकाकरण अभियान के लिए अभिनेता सोनू सूद को ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। उन्होंने पिछले साल कोरोना वायरस संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए लगाए गए लॉकडाउन के दौरान प्रवासियों को उनके गृह राज्यों में पहुंचाने में मदद की।